हेलो फ्रेंड्स, आज आपको बताऊंगा जो मेरी टेबल के ऊपर जो Metabolite Mix Powder दिख रहा है आपको, इस पाउडर के बारे में कि ये पाउडर आपके पशु में क्या काम करता है, इसकी कितनी डोज देनी चाहिए, ये इसको यदि आप अपने पशुओं को देंगे तो कितना बेनिफिट या मुनाफा आप अपने पशुओं में कमा सकते हैं। यानी मेटाबोलाइट मिक्स के बारे में अभी तक आपको पूरी इसके बारे में जानकारी नहीं है कि आपके पशु में क्या क्या काम करता है। तो वीडियो लंबी भी होगी तो वीडियो को स्किप करके मत देखना, वीडियो को पूरी देखना। यदि वीडियो पूरी देखेंगे तो आपको पूरा प्रॉपर नॉलेज मिल जाएगा कि मेटाबोलाइट जो मिक्स पाउडर आता है virbac company का, ये आपके पशुओं में कौन कौन से पशुओं को किस विधि से देना चाहिए। देखो, बहुत से पशुपालकों की शिकायत रहती है कि सर जो एक पाउडर आता है उसके अंदर बीस पाउच आते हैं, ये पाउच हमारे पशुओं में क्या काम करते हैं, हम देते तो हैं लेकिन हमें अभी तक ये पता नहीं कि क्या काम करता है। देखो, एक और बताना चाहता हूँ कि जो भी ये मेटाबोलाइट जो मिक्स पाउडर आता है, इस पाउडर के अंदर इस तरह के पाउच आते हैं, पचास ग्राम के पाउच, जो क्या है कि एक तरह का न्यूट्रिशन पाउडर है। ये आपके पशुओं को, जो प्रेग्नेंट पशु हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। तो प्रेग्नेंट पशु में किस तरह के पशुओं को आप अपने ये Metabolite Mix Powder दे सकते हैं और इसका क्या बेनिफिट है। देखो, यदि आपका पशु कमज़ोर है, प्रेग्नेंट है, तो आप उस पशु को दें, बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और रही बात, यदि आपका पशु कमज़ोर भी है, साथ साथ आपका पशु प्रॉपर उसकी जो डाइट यदि आप दे भी रहे हैं, फिर भी आपको लग रहा है कि आपके पशु की जो Udder है, टीट है, वो डेवलपमेंट नहीं हो रही है, यानी विकसित नहीं हो रही है, तो भी आप अपने पशुओं को दे सकते हैं। या जो फर्स्ट ब्यावंत है जिनका, जो गाय हो या भैंस हो, उनको भी आप दे सकते हैं, उसमें भी बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिल सकता है। कई लोगों को तो अभी तक यही है कि ये सिर्फ क्या करता है कि Metabolite Mix Powder पशुओं के अंतर्गत सिर्फ और सिर्फ जो Udder टीट यानी गादी उस टीट को ही बढ़ाता है, लेकिन ये सिर्फ Udder टीट को ही नहीं बढ़ाता। ये क्या करता है कि आपके पशुओं के शरीर के अंदर होने वाली जो विटामिन या न्यूट्रिशन की जो कमी है, उस कमी को पूर्ति करके आपके पशुओं में जिस प्रकार से Udder टीट है वो भी बढ़ती है, प्लस उसके अंदर जो पाया जाने वाला जो बच्चा है उसकी हेल्थ भी बनाए रखता है, ताकि उसे प्रॉपर डाइट मिलती रहे। यानी आपके जो पशु प्रेग्नेंट हैं उन पशुओं को आप दे सकते हैं। ये पाउडर देने से आपके पशु में बेनिफिट ये होगा कि आप अपने पशुओं का जो दूध कम होता है, जो बहुत से ऐसे पशु हैं जो दूध की मात्रा कम देते हैं, तो उन्हें भी आप दे सकते हैं। ब्याने से पहले वो दूध की मात्रा को भी बढ़ाएगा, साथ साथ उस पशु को Udder व टीट की भी बढ़ाएगा। और रही बात, यदि आपके पशु में थन व गादी से संबंधित कोई भी यदि आपके पशु में समस्या है, या आपके पशु को बार बार इस तरह की दिक्कत देखने को मिलती है, या आपके पशुओं के दूध थन से दूध प्रॉपर नहीं उतर पाता है, या जो थन है वो छोटे हैं, तो उस स्थिति में भी आप जो ये Metabolite Mix Powder है ब्याने से पहले आप उन पशुओं को दे सकते हैं।
या जिन पशुओं को बार बार milk fever होता है यानी दूध की बुखार होती है तो उस स्थिति में दे सकते हैं। ये क्या करता है कि उसमें भी आपके पशुओं को बेनिफिट प्रदान करता है, ब्याने से पहले उन पशुओं को दें। और रही बात यदि आपके पशुओं में ब्याने के बाद में यदि आप जो जेर निकलवाते हैं या जेर सही नहीं पड़ती है या गिरती है तो उसके अंदर भी ये सहायक होता है, यानी उसको जेर आपका पशु आसानी से डाले तो आप इसे ब्याने से पहले यदि आप देंगे तो जो पशु बार बार यदि आप उसकी जेर निकलवाते हैं या प्लेसेंटा निकालने में यदि दिक्कत आती है या आपका पशु प्रॉपर नहीं डाल पाता है, हर ब्यावत में आपको इस प्रकार की दिक्कत देखने को मिलती है, तो इस पाउडर को देने से आपके पशु में इस प्रकार की दिक्कतें कम हो जाती हैं। और साथ साथ जिन पशुओं का जो Dystocia या टोर्सन की स्थिति होती है या जो बच्चा घूम जाता है या फंस जाता है, इस तरह की यदि आपके पशु में दिक्कत होती है, बच्चेदानी का घुमाव हो जाता है, तो उस स्थिति के अंदर भी आप जिन पशु में होती है, आपको लग रहा है कि कई बार इस प्रकार के जो हम केस देखने के लिए जाते हैं, पशुपालक कहता है कि हमारे पशु में हर बार इस प्रकार की दिक्कत होती है, यानी इसको हर बार बच्चा हाथ से ही बाहर निकालना पड़ता है, घूम जाता है या अदर कोई दिक्कत हो जाती है, तो उस स्थिति में होने वाले पशुओं को भी आप पहले मेटाबोलाइट जो मिक्स पाउडर आता है आप उन पशुओं को स्टार्ट कर देना चाहिए, उनमें भी आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। रही बात यदि आपके पशु में मेटाबॉलिक यदि संबंधित कोई बीमारी यदि आपके पशु को होती है, जिस प्रकार से milk fever है या कीटोसिस है, इस तरह की दिक्कत यदि आपके पशु में बार बार होती है तो भी आप उन पशुओं को दे सकते हैं। Mastitis होने वाले यानी थनैला रोग से संबंधित होने वाली बीमारियों को भी आप इस पाउडर से कंट्रोल कर सकते हैं अपने पशुओं को, यानी इतना तो ये काम करता ही करता है। रही बात ये जो यदि आप अपने पशुओं को जो प्रेग्नेंट हैं या ब्याने के बाद में भी, यानी ब्याने से पहले भी आप इस पाउडर का प्रयोग करा सकते हैं अपने पशुओं पर, और ब्याने के बाद में भी। ब्याने से पहले ये कि यदि आपके पशु में किसी भी प्रकार की यदि न्यूट्रिशन की यदि कमी न हो, उसकी पूर्ति करता है तो आप पहले दें। अब पहले कब देना चाहिए, यानी ब्याने से पहले आप दो महीने जब आपके पशुओं के बचते हैं तो उसे दे सकते हैं, दो महीने से पहले दे सकते हैं, एक महीना पहले दे सकते हैं, बीस दिन पहले भी आप उस पशु को दे सकते हैं। जब भी यदि आपको टाइम ए, मिलता है कि पशुओं को हमें इस समय अपने पशु को ये पाउडर देना है तो आप दे सकते हैं। कहने का मतलब है कि बीस दिन से तक भी ब्याने से पहले उन पशुओं को दें। यदि आपको अच्छा रिजल्ट लेना है तो आप उन पशुओं को स्टार्ट कर दें एक पाव सुबह, यानी पचास ग्राम आपको सुबह देना है, किसी भी दाना मिश्रण में मिला करके कैसे भी आप उन पशुओं को पेट में जाना चाहिए। 50 ग्राम सुबह और 50 ग्राम आपको शाम में। इस तरह के जो पाउच आते हैं जो आपको दिख रहा है इस डब्बे में इस तरह का डब्बा आता है और इसके अंतर्गत 20 पाउच आते हैं। ये पाउच पर डे का एक सुबह और एक शाम आप अपने पशुओं को दें यदि आपको अच्छा रिजल्ट लेना है। ये लगातार आप एक से दो पाउच भी आप अपने पशुओं को खिला सकते हैं, जिन पशुओं के अंतर्गत बहुत ज़्यादा कमजोरी या अदर कोई दिक्कत है किसी भी प्रकार की, यदि आपके पशु में समस्या न हो तो आप ये अकेला पाउडर भी यदि आप उन पशुओं को देंगे तो भी आपको अच्छा रिजल्ट आपके पशु में देखने को मिलेगा। रही बात इसकी एमआरपी की, जो आपको दिख रही है एमआरपी, यानी ये लगभग लगभग आपके पशुओं के लिए इतना मुनाफा देगा कि यदि आप अपने पशुओं को जितनी जिस प्रकार की मैंने आपको बताई है उसमें सभी में बीमारियों में आप दे सकते हैं। यदि आपका पशु स्वस्थ है, किसी भी तरह की कोई बीमारी नहीं है, स्वस्थ है, तो भी आप दे सकते हैं। यानी शॉर्ट में अब आपको बताऊं तो आप अपने पशुओं को मेटाबोलाइट पाउडर देने से आपके पशुओं की जेर आसानी से डला सकते हैं, आपके पशुओं की Udder, टीट, गादी व लेवटी का विकास कर सकते हैं, पशुओं का दूध बढ़ा सकते हैं। रही बात होने वाली जो बीमारियां हैं उन बीमारियों से आप अपने पशुओं को बचा सकते हैं। और प्रेगनेंसी टाइम पर यदि आप उन पशुओं को देते हैं तो आपके पशु में प्रेगनेंट के बाद में होने वाली जो अदर डिजीज़ या आपके पशु में होने वाली जो वीकनेस, कमजोरी, इससे भी आप अपने पशुओं को बचा सकते हैं। यानी किसी भी तरह की बीमारियां होने से आप अपने पशुओं को इस Metabolite Mix Powder दे करके आप अपने पशुओं को बचा सकते हैं। बहुत ही अच्छा फ़ायदा आपके पशु में देखने को मिलेगा यदि आप एक बार आप अपने पशुओं में प्रयोग करके देखें और अच्छा ही बेनिफिट यानी आपके पशु में अच्छा मुनाफा ही देके जाएगा। यदि आपको मेटाबोलाइट मिक्स पर यदि मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो नीचे जाके आप कमेंट में लिखें। मेरी वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ, पशुपालकों के साथ और मेरे जितने वेटरनरी असिस्टेंट हैं उनके साथ आप इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करें। मेरी वीडियो को आप लाइक करें, आपके एक लाइक से मेरे को मोटिवेशन मिलता है और मैं आपके लिए अच्छे से अच्छी नॉलेजेबल वीडियो आपके लिए हर समय ऐसे लाता रहूँगा। यदि आपने अभी भी चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, उसका कोई पैसा लगने वाला नहीं है, बट आपको बहुत ही अच्छी और प्रॉपर नॉलेज आपको आने वाले समय में ऐसे ही मिलती रहेंगी। इसी तरह से आप मेरी वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।